नमस्कार दोस्तों, मैं हूं manoj kumar और आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कुछ ऐसा चीज जो कि आपके वर्क को बहुत ही मजेदार बना देगा, इंटरेस्टेड बना देगा। ठीक है, वो क्या है देखिए, क्या है कि हमारे पास कुछ डेटा है और यहाँ पे कुछ डेट दिया हुआ है, यहाँ पे प्रोडक्शन प्लान है और यहाँ पे प्रोडक्शन क्वांटिटी है। ये मुझे इस सीट में एंट्री करना आता है। ठीक है, जैसे ही डेट वाइज मुझे प्रोडक्शन प्लान वर्सेस और प्रोडक्शन क्वांटिटी को एंट्री करना है तो उस कंडीशन में क्या होता है कि हम लोग सभी डेट वाइज डेट एंट्री करते रहते हैं। वो तो सही बात है, आराम से एंट्री होते रहता है, लेकिन मैं क्या चाहता हूं कि इस डेट में बहुत सारा डेट ऐसा है जो कि वीकेंड होता है, संडे होता है, Saturday होता है, हॉलीडे का डे होता है। ठीक है, उस डेट में मुझे एंट्री नहीं चाहिए, उस डेट में एंट्री नहीं करना है, तो वैसा सेल ऑटोमेटिक यहाँ पे हाईलाइट्स हो जाए तो कैसा रहेगा, वही चीज सीखने वाला हूं इस वीडियो के माध्यम से। देखिए क्या करना है उसके लिए। उसके लिए मैं आपको दो फार्मूला बताता हूं और उस फार्मूला का यूज करना बताता हूं। फार्मूला आपको पता होगा, जैसे मैं यहां पे लिखूंगा इक्वल टू वीक डे, क्या दिखना है, वीक डे। वीक डे समझते हैं, वीक डे अगर इस डेट के लिए मैं वीक डे करता हूं और एंटर प्रेस करता हूं तो रिजल्ट मुझे फाइव आ रहा है। फाइव का मतलब क्या हुआ, फाइव का मतलब क्या हुआ, उसके लिए जो है उसको टेस्ट करने के लिए मैं यहां पे लिखूंगा text formula, text, okay, text formula में ये वैल्यू सेलेक्ट किया, कोमा डाला और डबल कोट के अंदर लिख दिया D D D D, four time D लिखा, उसके बाद डबल कोट से क्लोज किया और एंटर प्रेस किया तो देखिए फाइव मतलब होता है थर्सडे, मतलब यहाँ पे फार्मूला निकालेगा, टेक्स्ट फार्मूला लगाया और यहाँ पे आपको डे निकल के आ गया। ठीक है, तो इस टाइप से आप डे भी पता कर सकते हो। अगर वीक डे को मैं थोड़ा सा यहाँ पे ड्रैग करके दिखाऊं तो देखिए फाइव सिक्स सेवन फिर वन टू थ्री इस तरह से आ रहा है। अगर इसी को इस फार्मूला को मैं ड्रैग करके दिखाऊं तो देखिए क्या होता है, थर्सडे फ्राइडे Saturday, मतलब फाइव तारीख को क्या है Saturday है, फिर संडे को जो है यहाँ पे वीक डे मतलब वन दिखा रहा, मंडे को वीक डे टू और ट्यूसडे को थ्री, मतलब क्या होता है वीक जो है स्टार्ट होता है संडे से और वीकेंड होता है Saturday को वीकेंड जो कि सेवन पे कंप्लीट होता है। यही मकसद था मेरा बताने का। इस कंसेप्ट को यूज करके हम यहां पे डालेंगे एक फार्मूला। क्या फार्मूला डालेंगे, conditional format formula डालेंगे। ठीक है, तो ध्यान में रहे Saturday होता है वीकडे Saturday सेवन और वीकेंड स्टार्ट जो होता है वीकडे वो होता है वन जो कि संडे होता है। चलिए मैं इसको डिलीट करता हूं। ओके, अब मैं बात करता हूं असली मुद्दे की बात, जो कि मुझे इस डेट के अंदर जो जो संडे है ना उसको मुझे हाईलाइट्स करना है।
इस डे के अंदर, इस सेल के अंदर जो भी डेट है, संडे का डेट है, वो क्या होना चाहिए, ऑटोमेटिक हाईलाइट्स होना चाहिए। तो सबसे पहले मैं सेलेक्ट कर लिया, ओके। सेलेक्ट करने के बाद यहां से जाऊंगा conditional format में और conditional format में आपको न्यू रूल है ना, इस पे क्लिक कर दिया। ओके, conditional format में जाने के बाद न्यू रूल में गया और यूज formula डिटरमाइन कर दिया। और यहां पे जो formula मैं लिखूंगा, लिखूंगा इक्वल टू, क्या लिखूंगा, इक्वल टू। ध्यान दीजिएगा, मैं लिख रहा हूं इक्वल टू और यहां पे लिख रहा हूं वीक डे। क्या formula लिखना है, वीक डे का formula लिखा और वीक डे में यहां पे ब्रैकेट को किया स्टार्ट और इस सेल को मैंने किया सेलेक्ट। बस इतना ही करना था। इस सेल को सेलेक्ट किया और यहाँ पे जो डॉलर सिंबल है ना पहले वाला थ्री के आगे, वो डॉलर सिंबल को हटा दिया। हटाने के बाद ब्रैकेट को किया क्लोज और इसको इक्वल टू वीक स्टार्ट कब से होता है, वन से, मतलब संडे का दिन मुझे हाईलाइट्स करना है, तो इक्वल टू वन कर दिया। इस फॉर्मेट में गया, ओके, फॉर्मेट में कौन सा कलर चाहिए, वो कलर जो भी चाहिए वो आप कलर सेलेक्ट कर लीजिए, इसको प्रेस कर दीजिए ओके और इसको ओके किया तो देखिए क्या होता है, यहाँ पे जो जो संडे है ना वो ऑटोमेटिक यहाँ पे हाईलाइट्स हो चुका है इस डेट के अंदर। मतलब आपको डेटा सीट देखने से ही पता चलता है कि ये डेट को संडे पड़ने वाला है, इस डेट को एंट्री नहीं करना है, ठीक है। ओके, कभी आपको संडे को एंट्री नहीं करना, ओके मत कीजिए। दूसरा डेट को आपको हाईलाइट्स करना, सैटरडे को भी मुझे हाईलाइट्स करना है इसी में, कैसे करेंगे वो भी देख लीजिए। इसी को फिर से आप सेलेक्ट कर लो, कहां से करना है, इसी में करना है ना। ओके, सेलेक्ट कर लीजिए। ऑलरेडी आपके पास यहाँ formula है ना, आप मैनेज रूल में जाइए। मैनेज रूल में जाने के बाद जो भी रूल है ऑलरेडी यहाँ पे है पहले से, एडिट कर लीजिए, इसी को एडिट रूल में जाइए। ओके, एडिट रूल में जाने के बाद मुझे अभी क्या करना है, सैटरडे को भी हाईलाइट्स करना है, तो यहाँ पे इक्वल टू और formula डाल दीजिए, क्या है, और ओ आर, और ब्रैकेट को ओपन कीजिए और इसके बाद वीकेंड वन के बाद कॉमा डालिए, फिर से आप लिख दो वीक डे, फिर से आप लिख दो वीक डे formula डालो और यहाँ पे ब्रैकेट ओपन करो और यहाँ पे फर्स्ट सेल वही सेल कीजिए जो पहले किए थे और इसमें जो थ्री के आगे जो डॉलर है उसको हटा दीजिए, फिर से यहाँ पे ब्रैकेट को कीजिए क्लोज और इक्वल टू कर दीजिए इस पे सेवन। वीक डे कितना होना चाहिए, सेवन होना चाहिए। ओके, सेवन कर दिया, इसको कर दीजिए क्लोज और इसको कर दीजिए ओके। यहाँ पे अप्लाई करके देखिए होता है क्या, देखिए आ गया। अभी क्या हो गया, सैटरडे और संडे दोनों जो है हाईलाइट्स हो चुका है। किस तरह से किया हूं वीक डे का formula और formula को यूज करके कंबाइन करके हमने conditional format रेडी किया और आपको मैंने इसमें दिखाया किससे किया, जो कि हमने इस सेल को हाईलाइट्स किया। समझ में आया होगा। कुछ भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखिए, ठीक है। तो इस वीडियो में बस इतना ही और मिलते कुछ न्यू आइडिया न्यू ट्रिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। तो अभी मैं एक बार और चीज बता देना चाहता हूं कि आपका formula जो है क्या लिखा था, ताकि आपको क्लियर हो जाए। मैं यहाँ पे मैनेज रूल में जाके आपका जो formula था इस formula को मैं एडिट करता हूं और इसी formula को जस्ट कॉपी किया, यहाँ से कॉपी करके मैं यहाँ पे पेस्ट करके आपको दिखाता हूं क्या formula था, आपको पता चले ताकि देखिए दिख रहा है, ठीक है। मैंने क्या फॉर्मूला डाला इसमें आपको पता चला, ठीक है, ओके। आप नहीं देखे होंगे तो यहां से नोट भी कर सकते हो, ठीक है। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं कुछ न्यू आइडिया न्यू ट्रिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू।